हेलो दोस्तों, welcome to my channel. आज की video में हम लोग बात करेंगे how to unfreeze Axis bank account online. तो यहाँ पे अगर आपका account फ्रीज हो गया है तो unfreeze कैसे करना है यही इस video में बताऊंगा। Video एंड तक देखना, चैनल सब्सक्राइब करना। सबसे पहला ऑप्शन आपको जीमेल के थ्रू बताऊंगा। तो जीमेल ओपन करना है। ओपन करने के बाद क्या लिखना है, कैसे लिखना है, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। सेम प्रोसेस फॉलो करना है। सबसे पहले लिखेंगे नेम का कॉलम, उसमें आपको अपना पूरा नाम लिख देना है, जो भी आपका नाम है। इसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे स्पेस देके नंबर का कॉलम। नंबर के कॉलम में आपको अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर लिख देना है। मैं यहाँ पे सिर्फ डेमो के लिए और आपको बताने के लिए 1 2 3 4 5 लिख रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे रिक्वेस्ट का कॉलम। रिक्वेस्ट के कॉलम में बताना चाहता हूँ जो मैं यहाँ पे आपको लिख के बता रहा हूँ वही सेम टू सेम मेरा कॉपी करके लिख लेंगे। यहाँ पे हम लिखेंगे please unfreeze my Axis bank account as soon as possible. उसके बाद स्पेस देके हमको लिखना है thanks and warm regards. ये सब कुछ लिखने के बाद ऊपर सब्जेक्ट का कॉलम दिखेगा, वहाँ पे हम उसी से रिलेटेड लिखेंगे axis bank account unfreeze request. ये सब कुछ लिखने के बाद आपको axis bank की जीमेल आईडी डालना है, वो उसके एप्लीकेशन से मिल जाएगी, वहाँ से कॉपी करके यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। उसके बाद आपको अपना ईमेल अच्छे से चेक करना है, जो भी आपने यहाँ पे लिखा है वो प्रॉपर और करेक्ट होना चाहिए और उसमें कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होना चाहिए। पूरा ईमेल अच्छे से चेक करने के बाद आप सेंड कर सकते हैं। सेंड करने के कुछ देर के बाद यहाँ पे आपको रिप्लाई आ जाएगा कि आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो चुकी है और 24 आवर्स के अंदर आपका account unfreeze हो जाएगा। तो दोस्तों ये है पहला ऑप्शन जहाँ पे आप जीमेल के थ्रू रिक्वेस्ट करके अपना account unfreeze कर सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे सेकेंड ऑप्शन की। यहाँ पे डायरेक्टली आपको कस्टमर केयर से बात करना है अपने बैंक के, और वहाँ पे आपको बताना है कि आपका account फ्रीज हो चुका है। रीज़न भी आप पता कर सकते हैं क्यों फ्रीज हुआ है, और आप यहाँ पे कस्टमर केयर से प्रोसेस पूछना पड़ेगा आपको unfreeze करने का। जो प्रोसेस आपको कस्टमर केयर बताएंगे वही फॉलो करना है। वो फॉलो करने के बाद 3 to 4 working days का आपको टाइम दिया जाएगा और उस टाइम पीरियड में आपका account यहाँ पे unfreeze होके मिल जाएगा। एक और एक ऑप्शन बता बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे आपको डायरेक्टली आपके बैंक के नज़दीकी ब्रांच में विजिट करना पड़ेगा। वहाँ पे आपको जाके कंप्लेन करना है कि आपका account यहाँ पे फ्रीज़ हो चुका है और उसे unfreeze करने के लिए आपको एप्लीकेशन लिख के देना पड़ेगा और वहाँ पे आपको सबमिट कर देना पड़ेगा। सबमिट करने के बाद आपको 7 वर्किंग डेज़ का टाइम दिया जाएगा और उस टाइम पीरियड में आपका account unfreeze होके मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे तीन अलग अलग ऑप्शन मैंने बता दिया है, तीन मेथड बताया है टोटल। ये तीनों मेथड में से कोई भी ट्राई करके आप अपना account unfreeze कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया है। video अगर आपको अच्छी लगी और हेल्पफुल लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। comment बॉक्स में comment करके मुझे बताना कि आपने कौन सा वाला मेथड को ट्राई करके अपना फ्रीज़ account यहाँ पे unfreeze किया है। और दोस्तों चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर देना। आज के लिए इतना ही है, जल्द मिलेंगे हम अगली video में न्यू टॉपिक के साथ। Okay bye.